लेंज वेलकम टू आर चैनल पापानु फन आर्ठ तो आज की वीडियो जो होगी वो नुसरी इंगलिश वर्कषीट होगी नुसरी प्टे की बच्चों के लिए तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही helpful होने वारी है जितने भी parents है जो मेरी videos regularly देखते हैं तो आज की जो वीडियो है जो बच्चे start अभी आपने बच्चों को school शुरू करवाया है उनके लिए बहुत ही helpful होगी अगर आप बच्चे को डेली ऐसी worksheet practice करवाएंगे तो बच्चे को बहुत ही असानी से बच्चा अपना syllabus जो है cover कर पाएगा ठीक है तो start करेंगे सबसे पहले हम करेंगे सबसे पहले हम करेंगे match with the same letter ठीक है बच्चों को alphabet की जो letters की identification करवानी है तो same letter के साथ उनकी matching करेंगे A को A के साथ B को B के साथ C and D M P Q and R ठीक है तो यह ऐसी वाली अपने practice करवानी है तो next हम करेंगे circle the correct letter और alphabet ठीक है यह कौनसी picture है बच्चों को identify करेगा बच्चा picture को recognize करके B से ball तो circle करवाना है ऐसे F for fish, K for kite and A for apple बहुत ही easy और interesting exercise है यह वाली next हम करेंगे match uppercase letter with low case letters ठीक है तो यहाँ पे capital D को small d के साथ then E, F and G then T, I, K and M तो next हम करेंगे circle all the letters इस में numbers और letter mix किये हुए है जितने भी letters है circle करेंगे Q M M, A, B, C, D, P, S, P and F बच्चों को बार बार ऐसे exercise करवाएं दाकि वो identification और recognition असानी से कर सकें तो next हम करेंगे circle दा odd one इस में से odd है P next S, T, S, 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 T is odd then B उल्टा है तो B odd U में V है तो V is odd तो next होगा हमारा match with the correct letter pictures हैं बच्चे को matching करवानी है A for apple, B for ball, C for cat, E for elephant, F for fan, G for grapes, I for ice cream and M for mango बच्चे को बुलवार के करवाना है ताकि वो उनकी reading और writing और observation skill है सारी improve हो जब बच्चा थोड़े alphabet सीख जाता है तो उसके बाद आपने ये वली exercise करवानी है before, after, and between C के पहले B then R X O P Q, R A, B M, N, J, K L, M I, J E, F T, U next exercise होगे, write the missing letters पूरी alphabet, पूरी ABC है, इसमें हम करेंगे बच्चे को जितनी ज्यादा प्रैक्टिस हो आप करवाएं ताकि बच्चा जो है easily, सारा syllabus अपना cover कर ले, जैसे की गर्मियों की I, J, K, J, K, L गर्मियों की जो vacations है, वो finish हो चुकी है, school start है, तो बच्चे, बच्चों को आप घर पे ऐसे practice करवाएंगे, तो उनको unit test और first term exam आने वाले हैं, उसके तियारी भी हो जाएगी, बड़ी असानी से, ऐसे आपने practice करवानी है, तो last ये वाली भी बहुत interesting exercise है, write the first letter of the image or picture, ये क this is cloud, C, this is tree, T, this is book, then again B, तो ये थी हमारी आज की nursery के लिए worksheet, hope आपके लिए helpful होगी, अगर आपको मेरी videos, आपके बच्चों के लिए, ये मेरी videos helpful हैं, तो please मेरे चैनल पर वीजिट करें, पानुफन आठ, वीडियो को लाइक और शेर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करें, जितनी भी class है, toddlers की, उनकी सारे with syllabus, मैंने सभी videos upload की हुई, आप जाके विजिट कर सकते हैं, और बच्चों को घर पे ऐसी वेक्षिट प्रेक्टिस करवाएं, और मिलते हैं next video में with new subject, comment box में जूट बताएं कि आपको next video कौन से topic पे चाहिए, तो thank you for watching, thank you.